आज हम बनाएँगे आलू टमाटर की चटपटी सब्ज़ी। मैं हूँ वर्षा और मेरी varsha's kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो आइए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले 500 ग्राम आलू को धोकर छीलकर पानी में डाल लिया है। अब इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। तो एक बड़ी प्याज को इस तरह से रफली काट के मिक्सी जार में डालेंगे। एक इंच अदरक, 10 से 12 कलियाँ लहसुन की और एक हरी मिर्च डालेंगे और तीन टमाटर लिए हैं। टमाटर को इस तरह से चार पीस में काट कर हम इसमें डाल लेंगे। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और चार से पाँच काली मिर्च डालेंगे, एक बड़ी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी का और तीन लौंग डालेंगे। अब ढक्कन लगाकर इसे पीस कर इसका मैंने मसाला बना लिया है। अब इसे हम एक बाउल या कटोरी में निकाल लेते हैं और निकाल के इसे साइड में रखेंगे। अब गैस पे एक कुकर रखा है, एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल कुकर में डाल लेते हैं और तेल के गर्म होते आधा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरे को अच्छे से भून लेते हैं। जीरा जैसे ही भुनता है, जो हमने मसाला पीस के रखा था, सभी मसाले को धीरे धीरे करके हम कुकर में डाल लेंगे। बराबर चलाते हुए इस मसाले को अच्छे से तेल के रिलीज होने तक हम भून लेते हैं। तो बराबर चलाते हुए मसाले को भूने। तो देखिए इस तरह से मसाला मैंने भून लिया है, तेल रिलीज करने लगा है। अब इस समय पे एक तेज़पत्ता डाल लेंगे, उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ में आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालकर सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट हम भून लेते हैं। तो मसाला भुन चुका है। आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालकर भी कुछ देर के लिए मसाले को अच्छे से भून लेंगे। तो नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो इस तरह से मसाला भून के हमने रेडी कर लिया है। तेल भी रिलीज़ करने लगा है। और अब इसमें जो मैंने आलू धो के रखे थे, थोड़े थोड़े करके आलू हम कुकर में डाल लेते हैं। तो मैं साबुती बना रही हूँ, आप चाहो तो काट कर भी इसको बना सकते हो। आलू डालकर आलू को भी मसाले के साथ हम इस तरह से मिक्स करते हुए अच्छे से भून लेंगे, जिससे बहुत ही बढ़िया इसका फ्लेवर आएगा सब्जी का। तो आलू भी हमारे मसाले के साथ बढ़िया से भून के रेडी हैं। अब दो गिलास करीब इसमें पानी डालेंगे। पानी डालकर एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद ढक्कन लगा देते हैं और दो सीटी आने तक इसे पका लेंगे और ठंडा होने के बाद कुकर को हम खोल के चेक कर लेते हैं। तो ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो सब्ज़ी हमारी बन के तैयार है। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल लेंगे बारीक कटा हुआ और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और आलू को लेके हम चेक कर लेते हैं। तो आलू भी हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए। तो बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। गर्मा गर्म आलू टमाटर की सब्ज़ी को हम सर्व करेंगे। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएँ। Thank you for watching.